दोस्तों अपने मटर पनीर की सब्जी तो काफी वार खाई होगी घर में शादी पाटी में रेस्ट बेर्स वें लेकिन मैं आज आपको वही मटर पनीर की सब्जी एक नए तरीके से नए अंदाश से खिलाना सिकाव को चलिए दो बगर किसी दरीके हम करते हैं सुरू हाँ और कोड़ ops 190 म मटर मसाला्र थोड़ा ज्याद रठना त्योंकि हम बना रहा है पनीर मटर मसाला है लाल मिर्ची वोल याद रखना दोस्तों मैं इसमें नॉर्मल जीरा नहीं डाला हूं मैं डाला वास ही द्या लेस्वन लेस्वन को हलका सब ड्राउन करेंगे और यह आगी प्याज प्याज में हलका सब सॉल्ट डालेंगे जिससे क्या होगा हमारी प्याज जबली कलर पकड़ लेगे दोस्तों प्याज ब्राउन हो चुकी है अब मैं डालूंगा इसमें अपनी स्पेशल वाली चिल्ली स्पेशल खुछ नहीं है तो मैंने सुझे इसको ही स्पेशल बना दिया जाए और चलिए यह आया धेर सारा टमाटर को भूनेंगे तोड़ी देर दोस्तों प्याज टमाटर मिल्चीब बढ़ियां के आप उसमें घुल मिल चुके हैं और अब बारी आती है हल्दी पाउडर डालने के धनिया पाउडर रैट चिली पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला हलका अब पानी डालेंगे हम अब मसाला कितना प्यारा भून चुका है कि साइड में ऑईल आ गया और जब भी आप कोई और यह आगे हमारा मतार जिसका में बेस सबी से इंतेजार था कर अब कर आउज अब कर दो कर दो कर दो कि अब हम थोड़ी दिर मतर को पका लेंगे लो जी मतर भी पक गई बहुत ज्यादा नहीं पकाना है में मतर को बरना कलर पैट हो जाएगा और अब बार ही आती है पनीर की पनीर हमें हमेशा लास्ट में डालना है जिससे क्या होगा पनीर हमारा तूटेगा नहीं हलके हांतों से पनीर को मिलाएंगे लो जी पनीर मतर मसाला बनके तयार है और लास्ट में मैं डालूँगा सिर्फ हरा धनिया कितना प्यारा लग रहा है देखने में और यह आगे लास्ट में हरा धनिया चट पटा पनीर मतर मसाला हमारा बनके तयार है चलिए जो आजये अपना अपना प्लेट करके जोड़ बताईएगा कैसी लगी मेरी रेसिपी आप भी घर पे ऐसे ही बनाएं रिस्तेदारों को खिलाएं दोस्तों को खिलाएं कि और हाँ एक बात और अगर आप चाते हैं कि मैं आपकी मन पसंदीद कमेंट करें कमेंट करके आप उड़व बनाऊंगा फिन मिलूँगा अगले वीडियों के साथ जब तक के लिएं नमस्कार कि अ दोस्तों मैं चैलेंज के साथ बता रहा हूँ आपने इससे अच्छी मटर पनीर की सब्जी कभी नहीं खाई होगी एक बार जूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके जूर बताईएगा कैसी लगी मड़ी रेसिपी